हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को घरेलू उपयोगी कुछ प्रश्न बताएंगे कि आप कुछ प्रश्न जो घरेलू उपयोगी होते हैं उस प्रश्नों को कैसे आप लगाएंगे। जैसे आप दुकान पे जाते हैं तो जैसे आपको चीनी खरीदना होता है, आलू खरीदना होता है, प्याज खरीदना होता है, तो दुकानदार आपको केजी के हिसाब से देता है और आपको केजी के हिसाब से ही लेना है। जैसे एक केजी chini ka mulya चालीस रुपया है और आपको एक केजी चीनी लेना है, तो अब तो आसानी से सिंपल तरीका से आप चालीस रुपया दे के चले आएंगे। लेकिन उसके स्थान पे आपको एक केजी chini ka mulya चालीस रुपया है, आपको दो सौ ग्राम, ढाई सौ ग्राम या चार सौ ग्राम चीनी लेना है तो आप कितना रुपया देंगे। यदि इन सब प्रश्नों को आप निकालना नहीं जानते हैं तो आपको दुकानदार आसानी पूर्वक ठग सकता है। तो इसी प्रकार के जो प्रश्न बनते हैं उस प्रश्नों को आपको यहाँ पे बताएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए आपको बताते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं आपके लिए और इसी को बताते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि एक केजी, यहाँ पे लिखिए पहले एक केजी chini ka mulya, यहाँ पे एक केजी chini ka mulya कितना है, यहाँ पे ले लीजिए आपका चालीस रुपया। यहाँ चीनी मान के चलिए कि चीनी है, यानी एक केजी chini ka mulya चालीस रुपया। हम चीनी नहीं लिख रहे हैं, एक केजी chini ka mulya कितना है, चालीस रुपया है। और आपको बताना है कि दो सौ ग्राम, ठीक है, दो सौ ग्राम chini ka mulya कितना होगा, ठीक है, दो सौ ग्राम chini ka mulya कितना होगा। तो देखिए पहले आपको पता होना चाहिए कि एक केजी में कितने ग्राम होते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको बता देते हैं, एक केजी में एक हज़ार ग्राम होते हैं। कितना होते हैं, एक केजी में एक हज़ार ग्राम होते हैं। तो एक केजी में एक हज़ार ग्राम होते हैं। तो यहाँ पे लिखिए कि एक केजी लिख लीजिए, एक केजी chini ka mulya कितना है, चालीस रुपया है। तो यहाँ पे अब एक केजी के स्थान पे एक हज़ार ग्राम लिखिए, एक हज़ार ग्राम chini ka mulya कितना है, चालीस रुपया है, ठीक है। तो देखिए एक हज़ार ग्राम का मूल्य चालीस रुपया है और आपको दो सौ ग्राम का निकालना है। तो हमेशा देखिए पहले एक ग्राम का निकालिएगा, एक ग्राम chini ka mulya कितना होगा। देखिए अब एक हज़ार ग्राम का मूल्य चालीस रुपया है, तो जब एक ग्राम का निकालना होगा तो एक ग्राम का मूल्य जब भी आएगा तो कम आएगा, तो कम के लिए क्या करते हैं, इसका भाग दे देंगे। तो यहाँ पे एक हज़ार का भाग देंगे, ठीक है, यानी कि चालीस बटा के एक हज़ार रुपया हो जाएगा। अब आपको कितना का निकालना है, दो सौ का निकालना है, दो सौ का निकालिए, दो सौ ग्राम दो सौ ग्राम chini ka mulya चालीस बटा के एक हज़ार, चालीस बटा के एक हज़ार है, उसमें दो सौ ग्राम का निकालना है तो यहाँ से दो सौ का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। तो देखिए जब 200 का मल्टीप्लिकेशन कीजिए तो अब इसको सॉल्व कीजिए कि जीरो से जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो, यानी कि चार गुणे दो कितना आ गया, चार दूना के आठ, आठ रुपया, यानी कि 200 ग्राम chini ka mulya कितना हो गया, आठ रुपया हो गया। तो इस तरीके से सिंपल तरीका से निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको समझाने के लिए इतना लॉन्ग ले गए हैं, लेकिन अब चलिए आपको छोटे तरीका से सिंपल तरीका से समझाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। जैसे आप क्या किए कि मार्केट गए और मार्केट जाने के बाद आपने खरीदा एक के जी आलू। एक के जी आलू का दाम पूछा, एक के जी आलू का दाम जब दुकानदार से आपने पूछा तो दुकानदार ने कहा कि एक के जी आलू का दाम बीस रुपया है, ठीक, एक के जी आलू का दाम बीस रुपया है। और आपको जो आलू लेना है, कितना लेना है आपको आलू, आपको आलू लीजिए कि ढाई सौ ग्राम लेना है, ठीक है, ढाई सौ ग्राम आलू लेना है। कितना लेना है, ढाई सौ ग्राम आलू लेना है। तो आपको ढाई सौ ग्राम आलू का मूल्य पता करना है, तो ढाई सौ ग्राम आलू का मूल्य कितना होगा, तो इसके लिए क्या करना है, तो पहले एक के जी बराबर बताएँ एक हज़ार ग्राम, तो यहाँ लिखिए एक हज़ार, बस इसको समझिए फ्रेंड्स, बहुत सिंपल तरीके से आप सॉल्व करेंगे। अभी देखिए एक आध क्वेश्चन और बताएंगे और बहुत सिंपल तरीके से आप सॉल्व, सॉल्व कर लेंगे। एक हज़ार ग्राम आलू का मूल्य कितना है, बीस रुपया। एक ग्राम का निकालिए, बीस बटा के, अब इधर भाग कर देंगे इसका, इसीलिए 250 ग्राम का निकालिए, 250 ग्राम का, तो 20 बटा के एक हज़ार, यहाँ लिखते हैं 20 बटा के एक हज़ार करेंगे, इसमें ढाई सौ का गुणा कर दीजिए, कितना करेंगे ढाई सौ का, देखिए एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कटेगा, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कटेगा, ठीक है। देखिए पचास पच्चीस होगा, पाँच दूना के दस होगा, दो से दो कट जाएगा, तो बच रहा है कितना आपका, सिर्फ पाँच बच रहा है, ये पाँच रुपया हो जाएगा, यानी कि ढाई सौ ग्राम दो सौ पचास ग्राम आलू का मूल्य कितना होगा, पाँच रुपया, यानी कि आपको दुकानदार को पाँच रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेके बताते हैं। और देखिए आप दो सेकेंड में, चार या चार से पाँच सेकेंड में आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आपको बता दें, देखिए कितने सिंपल तरीके से आप सॉल्व करेंगे। आप आलू के स्थान पे आप क्या किए कि आप एक के जी chini ka mulya, फिर चीनी लेते एक के जी chini ka mulya मान लीजिए कि आप पचास रुपया रखते हैं। दुकानदार ने बताया कि एक के जी chini ka mulya भाई पचास रुपया है। आपको चीनी का जैसे चार सौ पचास, चार सौ पचास ग्राम का मूल्य ज्ञात करना है। देखिएगा कितने सिंपल तरीके से हो जाएगा। चार सौ पचास ग्राम, आपको चार सौ पचास ग्राम का मूल्य ज्ञात करना है तो चार सौ पचास ग्राम का मूल्य ज्ञात करना होगा। तो देखिए अब उतना लांग मत कीजिए, ठीक है। अब देखिए कैसे करना है। पहले इसको लिखिए अंश में, यानी कि ऊपर लिखिए पचास और एक के जी के स्थान पे आप एक हज़ार लिखिए, नीचे एक हज़ार कर दीजिए, ठीक, एक हज़ार। और जितना का ज्ञात करना होगा फिर जितना का आपको ज्ञात करना है, चार सौ पचास का ज्ञात करना है तो चार सौ पचास के यहाँ पे गुणा कर दीजिए। कितना का, चार सौ पचास ग्राम का गुणा कीजिए। अब इसको सॉल्व कीजिए, देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा। अब पाँच के पाँच, पाँच दूना के दस, जो बच रहा है यहाँ पे लिखिए कितना बच रहा है, पैंतालीस बटा के दो। अब दो का भाग दे दीजिए, दो दूना के चार होगा, यहाँ पे दो दूना के चार होगा, दशमलव दो पाँच दस, यानी कि बाईस दशमलव पाँच रुपया, यानी कि साढ़े बाईस रुपया, बाईस रुपया पचास पैसा आप दुकानदार को देंगे यदि चार सौ पचास ग्राम चीनी आपको खरीदना है तो। देखिए अब एक मिनट में लग गया कि नहीं लग गया। तो फ्रेंड्स इस तरीक़ा से जो प्रश्न बनते हैं और घरेलू उपयोग जो प्रश्न होते हैं, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.